हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो बच्चों, इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव दो का छठा सवाल समझेंगे। इससे पिछले वीडियो क्लास में बच्चों मैंने आपको इस प्रश्नावली के बाकी सभी सवाल समझा दिए हैं। अगर आपने इन सवालों को नहीं देखा है तो इन सभी सवालों के लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो छठे सवाल के बच्चों में दो भाग दिए हैं, दोनों ही भागों को हम बारी बारी से समझेंगे। ए में हमसे बोला है किसी समबहुभुज में, समबहुभुज बच्चों क्या होता है? वो बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं और सभी अंतःकोण भी आपस में बराबर होते हैं, समबहुभुज होता है। ठीक है, अंतःकोण बच्चों क्या होता है? बहुभुज के अंदर बनने वाला कोण। और बाह्य कोण क्या होता है बच्चों? बहुभुज के बाहर बनने वाला कोण। ठीक है, तो किसी समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है? तो बच्चों इसका उत्तर है साठ अंश का। समबहुभुज में कम से कम साठ अंश का ही अंतःकोण हो सकता है, साठ अंश से कम का अंतःकोण नहीं हो सकता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि बच्चों देखो, समबहुभुज में जैसे जैसे भुजाओं की संख्या बढ़ती है वैसे वैसे प्रत्येक अंतःकोण का मान भी बढ़ता है, और जैसे जैसे भुजाओं की संख्या घटती है वैसे वैसे प्रत्येक अंतःकोण का मान भी घटता है। अब यहाँ हमें कम से कम अंश वाला अंतःकोण चाहिए है, तो बच्चों कम से कम अंश वाला अंतःकोण हमें किस समबहुभुज में मिलेगा? भाई उस समबहुभुज में मिलेगा जिस समबहुभुज में सबसे कम भुजाएं होंगी। भाई जितनी कम भुजाएं होंगी उतने ही कम अंश का अंतःकोण होगा। तो सबसे कम भुजाओं वाला हमें यहाँ समबहुभुज चाहिए होगा, और हम जानते हैं सबसे कम भुजाओं वाला समबहुभुज समबाहु त्रिभुज होता है। समबाहु त्रिभुज बच्चों क्या होता है? वो त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं और तीनों ही अंतःकोण भी आपस में बराबर होते हैं, समबाहु त्रिभुज होता है। और त्रिभुज से कम भुजाओं वाला कोई भी बहुभुज नहीं होता है, एक भुजा वाला बहुभुज नहीं होता है, दो भुजाओं वाला बहुभुज नहीं होता है, यानी सबसे कम भुजाओं वाला बच्चों समबहुभुज समबाहु त्रिभुज होता है। ठीक है, और हमें ये पता है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक अंतःकोण साठ अंश का होता है, इसीलिए कम से कम अंश का अंतःकोण साठ अंश का ही हो सकता है, इससे कम अंश का नहीं हो सकता है। समझ में आ गई बात? बिल्कुल बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये हो गया भाई ए का आंसर। अब बात करते हैं बी की। तो बच्चों बी में हमसे पूछा है किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है। तो बच्चों देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे समबहुभुज में भुजाओं की संख्या बढ़ती है वैसे वैसे अंतःकोण का मान बढ़ता है, और बच्चों अगर अंतःकोण का मान बढ़ेगा तो बाह्य कोण का मान हर हालत में घटेगा। ठीक है, और जैसे जैसे भुजाओं की संख्या कम होगी अंतःकोण का मान भी घटता जाएगा, और अंतःकोण का मान बच्चों अगर घटेगा तो बाह्य कोण का मान हर हालत में बढ़ेगा। तो भाई इस प्रश्न का उत्तर भी कहाँ से मिलेगा हमें? उस समबहुभुज से जिसमें सबसे कम भुजाएं होंगी। और सबसे कम भुजाओं वाला समबहुभुज बच्चों अब ये भी हमने देखा कौन सा होता है, समबाहु त्रिभुज। ठीक है, एक त्रिभुज ले लेते हैं। देखो बच्चों, ये है आपका समबाहु त्रिभुज।
इस त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में हैं बराबर और इसके तीनों अंतःकोण, ये होते हैं अंतःकोण जो अंदर कोण बनते हैं, ठीक है, ये भी आपस में हैं बराबर। प्रत्येक अंतःकोण बच्चों 60 अंश का होता है, ठीक है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों ही अंतःकोणों का योगफल 180 अंश होता है और समबाहु त्रिभुज के तीनों ही अंतःकोण आपस में बराबर होते हैं, तो प्रत्येक अंतःकोण हो जाएगा 60 अंश का, ठीक है। अब दोनों भुजाओं में से कोई सी एक भुजा इस तरह से आप बाहर निकाल दो तो ये जो कोण बना है इसको हम कहेंगे बाह्य कोण, ठीक है। अब देखो आपका प्रश्न क्या है कि समबाहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जैसे जैसे भुजाओं की संख्या समबाहुभुज में बढ़ती है वैसे वैसे ये जो अंतःकोण है ना ये बढ़ता जाएगा, और अगर अंतःकोण बढ़ेगा तो बाह्य कोण घटता जाएगा, और जैसे जैसे समबाहुभुज में भुजाओं की संख्या घटती जाएगी वैसे वैसे अंतःकोण भी घटता जाएगा, और अंतःकोण घटेगा तो ये जो बाह्य कोण है ये बढ़ेगा, जितना ये कम हो जाएगा उतना ही ये बढ़ेगा, ठीक है। तो बच्चों सबसे अधिक अंश का बाह्य कोण समबाहु त्रिभुज का ही हो सकता है, इसके अलावा किसी भी समबाहुभुज का बाह्य कोण सबसे अधिक अंश का नहीं हो सकता है। ऐसा क्यों है बच्चों? क्योंकि समबाहु त्रिभुज का अंतःकोण सबसे कम अंश का होता है। अगर अंतःकोण सबसे कम अंश का है तो बाह्य कोण बच्चों सबसे अधिक अंश का होगा, ठीक है। अब ये होगा कितने अंश का? तो देखो बच्चों हमें ये पता है कि अंतःकोण और बाह्य कोण इन दोनों कोणों को जोड़ने पर हमें 180 अंश मिलता है, यानी इन दोनों कोणों का योगफल होता है 180 अंश। अब बच्चों अगर 180 अंश में से अंतःकोण 60 अंश का है तो बाह्य कोण कितने अंश का बचा? भाई 120 अंश का, ठीक है। 60 प्लस 120 180 होता है, तो 60 अंश का अगर अंतःकोण है तो बाह्य कोण कितने अंश का हो जाएगा? 120 अंश का, और यही होगा सबसे अधिक अंश का बाह्य कोण, ठीक है। सबसे कम अंश का अंतःकोण बच्चों 60 अंश का और सबसे अधिक अंश का बाह्य कोण 120 अंश का हो सकता है। ये ए का उत्तर हो गया, ये हो गया बी का उत्तर। उम्मीद है सवाल आपको समझ में आ गया होगा।